Hello students, how are you all? Good morning all of you. I am Shruti Patel, teacher of senior KG. Today we are learning about Gujarati subject. So बच्चों Gujarati में प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने कौन से कौन से थ्री व्यंजन को ध्यान में रखते हुए बाराक्षरी की थी? प પતંગનો પ ફ ફટાકડાનો ફ અને બ બકરીનો બ. चलो बच्चों याद करो, आप हिंदी में ब से बटक के बाद क्या लिखते हो? क्या लिखते हो? ब से भालू। यहाँ पे क्या आएगा? ब बकरी नो ब, उसके बाद आता है भ भमरडा नो भ, भ भगवान नो भ। भगवान यानी जो हमारे गॉड होते हैं वो, और भमरडो यानी क्या होता है, आप लोग हिंदी में जो ल से लट्टू बोलते हो ना, उसको Gujarati में भमरडो बोलते हैं। ओके, ब भमरडो नो भ, उसके बाद क्या आएगा? म મરચાનો म, म માછલીનો म, અને उसके बाद क्या आएगा? य यज्ञ य, य यति नो य। ओके, सो आज हमें जो थ्री व्यंजन को ध्यान में लेना है वो है भ ભમરડાનો ભ, म માછલીનો म અને ય યજ્ઞનો ય। Okay, so let's start writing. Take on your Gujarati text book, page number 80, 8080. So let's start. Look at this. First of all, write date 3 1 2021. Okay, हम लोगों ने लास्ट वीडियो में प, फ और ब ये तीन व्यंजन को ध्यान में रखा था और बाराक्षरी की थी। आज हमें करना है ब, म और य। ओके, सो स्टार्ट। सबसे पहले आप लोगों को ये याद में रखना है कि ये ब कैसे लिखा जाता है। कई बच्चों को अभी मैंने एग्ज़ाम में चेक किया, सारे आधे से ज़्यादा बच्चे ने जो हमारा हिंदी का ल से लट्टू होता है वही लिखा था सबने। यहाँ पे आप लोगों को अच्छे से लिखना है कि ब Gujarati वाला और ल से लट्टू वो दोनों कितने अलग है। आप अगर Gujarati में ल से लट्टू भ समझ के लिखोगे तो वो आपका रॉन्ग हो जाएगा। ये आपको ध्यान में रखना है। सबसे पहले आप लोग को क्या करना है, यहाँ से ऐसे कर्व करना है और यहाँ से आपको राउंड करके ये सीधी लाइन खींचनी है और यहाँ पे दूसरी लाइन, तो हो गया ब। देखो ब भमरडानो ब। अगर आपको ऐसे नहीं आता है तो आप ऐसे भी लिख सकते हो। आपने म से मछली लिखा, म, माछली नो म, उसमें आपको आगे ऐसा कर देना है तो भी आप लोगों का अच्छे से ब बन जाएगा। लेकिन अगर आपने ल से लट्टू लिखा तो वो आपका रॉन्ग ही होगा, ओके। देखो दूसरी बार दिखाती हूँ। सबसे पहले आपको लिखना है म, माछली नो म, ओके। और यहाँ से आगे थोड़ा कर्व कर देना है तो हो गया ब। और ये क्या है? बी है, ब बा बी। देखो फिर से ब कैसे लिखना है, आपने हिंदी का म आता है तो हिंदी का म भी लिख सकते हो। आपने हिंदी का म लिखा, फिर यहाँ पे आपको कर्व कर देना है, हो गया ब, लिखो बी। नेक्स्ट क्या है? भू। अगर आपको ऐसा नहीं आता है तो आप ऐसा ठीन सी बनाओ, फिर यहाँ से नीचे जाके राउंड लो और राउंड लेके आपको सीधी लाइन बनानी है और फिर यहाँ पे sleeping line, sorry standing line, okay. और यहाँ से आपको कर्व करके ऐसा करना है, हो गया बू। फिर है दूसरा बू, बू, लेकिन आपको अच्छे से करना है क्योंकि ये ल नहीं दिखना चाहिए। यहाँ पे आपने ऐसा किया, ये लाइन अगर आपकी सीधी रहेगी तो ही आपका ब दिखेगा। अगर ये लाइन आपकी स्लैंटिंग या कुछ भी इधर उधर गई तो वो ल ही दिखेगा, ओके। बे देख, देखो मैं कैसे दिखाती हूँ, कई बच्चे कैसे लिखते हैं, ऐसे कर देते हैं, ऐसे लिखा फिर ऐसे कर देते हैं, ये तो पूरा उल्टा हुआ ना। फिर कई बच्चे ऐसे ही लिख देते हैं, ये तो ल ही है, ये सारा रॉन्ग है, ओके। लिखो बे के बाद क्या आता है? बई, बो, बौ, बम, बहा, ओके। नेक्स्ट म, माछली नो म, ये तो सबको आता ही है, लेकिन आप में आपको इसमें क्या याद रखना है बच्चों, आप जैसे हिंदी में म लिखते हो वैसा यहाँ पे नहीं चलेगा। यहाँ पे हिंदी के जैसा सीधा सीधा नहीं लिखना है, थोड़ा कर्व करना है। सारे लेटर्स में आपने देखा होगा कि हिंदी में सीधा स्ट्रेट होता है सब कुछ, कर्व नहीं होता है। यहाँ पे सारे लेटर्स में कर्व होता है। कैसे देखो, यहाँ पे आपने ये हिंदी का म लिखा, ये आपका गलत हिंदी का हो गया। यहाँ पे आपको आगे भी थोड़ा कर्व करना है और यहाँ पे जो लकड़ी बनाते हो वहाँ पे भी कर्व करना है। तो ये हुआ म माछली नो म, म।
मा, फिर मी, दूसरा मी, फिर मु मु, मे, मई, मो, मौ, मम और लास्ट मह। ओके, समझ में आया बच्चों कैसे करना है? ब और म, म लिखा और आगे कर्व कर दिया तो हो गया ब। ओके, नेक्स्ट ये क्या है? य, य यज्ञ नो य। चलो लिखो य, यज्ञ नो य, या, ई, ई, यू, यू। देखो बच्चों, इसमें भी आपको क्या ध्यान में रखना है, आप लोग कई बच्चे ऐसे य लिखते हो, लेकिन ये तो प होता है, तो आपको इसमें भी ध्यान में रखना है, ये नहीं लिखना है, आपको य ही लिखना है। ओके, प जैसा नहीं लिखना। आप जैसे ट टमाटर न ट लिखते हो ना, वैसे यहाँ पे ट टामेटा नो ट लिखो, यहाँ से लकड़ी खींच दो तो हो गया य। ओके, यो, यौ, यम और यह। ओके, डन। ये आप लोगों को वन टाइम होमवर्क में करना है। और प्लीज़ बच्चों, आप जब भी लिखो अच्छे हैंडराइटिंग में लिखो और लिखते समय ध्यान भी रखो कि कौन सा लेटर में क्या कर्व किया गया है। ओके, तो ही आप लोगों का हिंदी और Gujarati अलग दिखेगा, नहीं तो आप सीधा ही लिख दोगे तो वो हिंदी ही कहलाएगा, वो आपका रॉन्ग ही जाएगा। कई बच्चों को मैंने देखा है हिंदी के जैसे Gujarati में भी ऊपर लाइन खींच देते हो, वो भी आपको ध्यान में रखना है कि Gujarati में ऊपर लाइन नहीं आती है। ओके, सो आज के लिए इतना ही। ये आप लोगों को कंप्लीट करना है। नेक्स्ट वीडियो में उसके आगे के जो थ्री व्यंजन है उसको हम ध्यान में रखेंगे। Okay, so bye bye.